Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains. Hope so आप सब लोग बहुत अच्छे से हैं, बहुत खैरियत से हैं और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे हैं एंड बढ़िया तरीके से अपनी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशंस में लगे हुए हैं। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने History class 12th उसकी तीसरी किताब, उसका सेकंड Chapter कह लीजिए या फिर theme11 कह लीजिए, rebels and the Raj, उसको पढ़ना शुरू किया था। हम लोगों ने ये देखा था कि 1857 की रिवोल्ट कैसे शुरू हुई, उसका जो कोर्स ऑफ इवेंट था वो किस तरीके से आगे बढ़ा और किस तरीके से ब्रिटिश एम्पायर जो है ताश के पत्तों की तरह ढह गया नॉर्थ इंडिया में। सेकंड हम लोगों ने ये देखा था कि जो रिवोल्ट वगैरह हुआ है उसका क्या पैटर्न था, किस तरीके से एक के बाद एक, एक के बाद एक जगह जब रेबेलियन होता चला गया तो उसमें किस, क्या सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स हमको देखने के लिए मिल रहे हैं। और तीसरा हम लोगों ने इस सवाल को, का जवाब तलाशने की कोशिश करी थी कि आखिर जो आपके Rebels वगैरह थे या फिर ये जो सारा का सारा रिवोल्ट वगैरह हुआ है, इसमें जो एक पैटर्न आपको देखने को मिलता है, आखिर ये सारा पैटर्न, इस पैटर्न से एक बात समझ में आती है कि इसको शायद प्लान किया गया था, ये रिवोल्ट स्पॉन्टेनियस ना होके वेल प्लान था। तो आखिर प्लान किसने किया था, हम लोगों ने इस सवाल का जवाब तलाशने की कोशिश की थी और वहीं पर हम लोगों ने अपने डिस्कशन को खत्म किया था। आज के लेक्चर में हम लोग इस रिवोल्ट के जो प्राइम या फिर जो आपके मेजर मेजर लीडर्स थे उनके बारे में बातचीत करेंगे। क्यों लीडरशिप उनके पास में आई, क्यों उनको लीडरशिप एक्सेप्ट करना पड़ी, किस किस के क्या रीजंस थे और किसने फिर किस तरीके से लीड किया, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग अपनी बातचीत करेंगे और फर्दर उसके बाद में जो दूसरे टॉपिक्स हैं वो भी हम लोग देखेंगे। So now without any further ado here we begin. तो जो हमारा पहला टॉपिक आज रहने वाला है वो है leaders and followers. अंग्रेजों से लड़ने के लिए अगर आपने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि अब आप अंग्रेजों के खिलाफ एक ऑल आउट वॉर शुरू करना चाहते हैं, अंग्रेजों के खिलाफ आपने फाइनली ये जो रेबेलियन हो गया है या फिर ये जो म्यूटिनी हो गई है इसको रिबेलियन या फिर रिवोल्ट में कन्वर्ट करना है और इसको एक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बना के फाइनली अंग्रेजों को आपने बाहर निकाल देना है। जब ये डिसाइड कर लिया गया कि अब अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी जाएगी, तब आपको फिर जरूरत पड़ेगी नेतृत्व क्षमता की या फिर आपको जरूरत पड़ेगी लीडरशिप की और साथ ही साथ आपको जरूरत पड़ेगी ऑर्गेनाइजेशन की। ऐसा नहीं हो सकता कि बिना ऑर्गेनाइजेशन के आप इतना, इतने बड़े अंपायर से या फिर इतनी बड़ी फोर्स से लड़ाई लड़ लें, पहली बात। दूसरी बात, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि कैपेबल लीडरशिप के बिना आप इस तरीके की लड़ाइयां लड़ लें। लीडरशिप और आपका जो लीडर होता है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। हम लोग आगे देखेंगे भी क्यों लीडरशिप जो है उसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है और बहुत अच्छी और इफेक्टिव लीडरशिप के बिना बहुत ज्यादा इफेक्टिवली आपको, भले ही आपके पास कितने रिसोर्सेज हों, कितनी अच्छे इंटेंशंस हो, अच्छे रिजल्ट नहीं मिल सकते। एक वेल कोऑर्डिनेटेड एक्शन और एक वेल एक्सपीरियंस लीडरशिप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है ऐसी, ऐसे पर्टिकुलर इवेंट्स वगैरह में। तो वही बात 1857 की रिवोल्ट पे भी लागू होती है कि जब आप लोगों ने फाइनली डिसाइड कर लिया कि अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी जाएगी, तब लीडरशिप और ऑर्गेनाइजेशन दोनों जो थी उनकी आपको जरूरत पड़ी। लीडरशिप के लिए अब जो Rebels वगैरह थे ये उन्हीं लीडर्स की तरफ, उन्होंने उनकी तरफ देखा जो अंग्रेजों के आने के पहले यहां पर रूल किया करते थे या फिर अंग्रेजों के आने के पहले यहां पर लीडर हुआ करते थे। जब तक ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट नहीं हुआ था तो उसके पहले जो जो यहां पर आपको लीडर्स देखने के लिए मिलते थे, आपके जो Rebels थे ये उन्हीं की तरफ मुड़ गए, ये उन्हीं के पास में गए इस पर्टिकुलर इवेंट की लीडरशिप के लिए।
इस पर्टिकुलर ये जो चीज हुई है कि आपके जो Rebels थे वो लोग उन्हीं लोगों के पास वापस जा रहे थे जो अंग्रेजों के पहले यहाँ पे रूल किया करते थे। इसमें सबसे पहले पहला जो जिक्र आएगा वो आएगा बहादुर शाह जफर का। जब मेरठ में इवेंट हो गया और उसके बाद में सिपाही जो हैं दिल्ली की तरफ गए, तो वहां पर आपका जो सिपाही थे, in one of the first act the sipahis from Meerut turn to the old Mughal emperor to accept the leadership of the revolt. तो जब मेरठ में इवेंट हो गया और सिपाही वगैरह जब दिल्ली की तरफ गए और वहां पर जाकर उन्होंने मुगल एम्परर जो थे आपके बहादुर शाह, इनसे बोला कि भाई आप लीडरशिप को एक्सेप्ट कर लीजिए, तो यहां से ये बात इंडिकेशन मिलता है कि ये लोग अल्टीमेटली अंग्रेजों के आने के पहले जो लीडर्स थे उन्हीं की तरफ उन्हीं की तरफ देख रहे थे। लीडरशिप के नाम पर इनको यही लोग जो थे ध्यान में आए, क्योंकि जहन में बैठा हुआ था कि यही जो थे हमारे लीडर हुआ करते थे अंग्रेजों के आने के पहले, और अब यही जो है अगर हम लोग अंग्रेजों को हटाएंगे तो किसी ना किसी को तो रूल करना ही पड़ेगा, किसी ना किसी को तो वापस यहाँ पे लीड लेनी पड़ेगी, तो फिर ये उन्हीं लीडर की तरफ वापस गए। अब जब बहादुर शाह जफर को पता चला कि ये लोग मेरठ में क्या कर कर आए हैं और ये क्या करने के लिए मुगल एम्परर से बोल रहे हैं, मुगल एम्परर से बोल रहे हैं कि इस रिवोल्ट की लीडरशिप आप एक्सेप्ट कर लो, तो जो बहादुर शाह जफर का पहला रिएक्शन था वो बहुत ज्यादा खौफनाक था, वो बहुत ज्यादा हॉररफुल रिजेक्शन वाला रिएक्शन था। उन्होंने कहा कि आप लोग क्या कर कर आ गए हैं, ये कोई सही चीज नहीं है, और उन्होंने उस चीज को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने बोला कि मैं लीडरशिप वगैरह एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, एंड this and that, मेरी उम्र हो गई है और ये आपने ठीक नहीं किया, अंग्रेजों से हम लोग अभी नहीं लड़ सकते, जो भी उन्होंने बातचीत करी है, कुल मिला के उनका जो रिएक्शन था वो हॉरिफिक रिएक्शन था। जैसे अब जी हॉरर देख लेते हैं तो उसमें अब एकदम से जो डर लगता है, अब तो खैर उतना वो बेवकूफी भरे लगते हैं वीडियोस देखने में, और बचपन में जैसे जी हॉरर शो आता था, अब आप देखोगे तो एक डर लग रहा है आपको, खौफ उठ रहा है, उसी तरीके के कुछ रिएक्शन आपका बहादुर शाह जफर का था कि ये तुम लोग करके क्या आ गए हो और मैं ये लीडरशिप एक्सेप्ट नहीं कर सकता, हम लोग अंग्रेजों से एज सच ऐसे नहीं लड़ सकते। तो बहुत हॉरिफिक रिएक्शन, पहला रिएक्शन जो था बहादुर शाह जफर का बहुत हॉरिफिक था। अब होता यह है कि जब कुछ सिपाही जो थे वो मुगल कोर्ट में बिना कोर्ट के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे उनका पालन किए बिना घुस गए और चारों तरफ से उन्होंने बहादुर शाह जफर को घेर लिया और उन्होंने इंसिस्ट करके बोला कि बादशाह सलामत आपको जो है ये पर्टिकुलर लीडरशिप एक्सेप्ट करनी ही पड़ेगी और आपको इस रिवोल्ट को लीड करना ही पड़ेगा। अब चारों तरफ से ऐसे सिपाहियों से आप घिरे हुए हैं जो आप ही के कोर्ट के जो है नियम कायदे मान नहीं रहे हैं और वो आपसे बोल रहे हैं कि आपको इस रिवोल्ट की लीडरशिप एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। तब बहादुर शाह जफर के पास में कोई और ऑप्शन नहीं बचा सिवाय इस बात के कि उनको कंप्लाई करना पड़ा, उनको मानना पड़ा पड़ी इन लोगों की बात और उनको जो है लीडरशिप जो है एक्सेप्ट करना पड़ी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। जनरली ये होता है कि मुगल कोर्ट में आपने एंटर करना है तो उसका पूरा एक रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। अब बहादुर शाह जफर कहने के लिए नाम के ही बादशाह बचे थे, मगर फिर भी एक मुगल कोर्ट की अपनी एक हैसियत थी, अपना एक पर्टिकुलर रुतबा था, और अगर आप उसमें आ रहे हो, उसमें अगर आपको कुछ बात रखनी है, अपना कुछ कन्वे करना है, तो उसके कंडक्ट का अपना एक पर्टिकुलर तरीका हुआ करता था। अब जब आपके मुगल एम्परर ने पहले पहल जो है मना कर दिया हॉरर में और रिजेक्शन में आपकी लीडरशिप एक्सेप्ट करने से, तो उसके बाद में कुछ सिपाही जब मुगल कोर्ट में घुसा है और उन्होंने कोर्ट के जो आपके एटिक्स होते हैं, एटिकेट्स होते हैं, उनको मानने से मना कर दिया और इंसिस्ट करने लगे लाल किले के अंदर आने के बाद में कि भैया आपको जो है आना ही पड़ेगा, आपको लीडरशिप एक्सेप्ट ही करना पड़ेगी। तब बहादुर शाह जफर को समझ में आया कि उनके पास में कोई और ऑप्शन नहीं है सिवाय इनकी बातों को मानने के और ये जो पूरी की पूरी आपकी रेबेलियन होने वाली है इसका नॉमिनल लीडर बनने के। नॉमिनल लीडर का मतलब है आप खुद कुछ करो या ना करो, मगर ये सारा का सारा काम आपके नाम पर किया जा रहा है और आपके नाम पर मतलब कुल मिला के इस चीज का बिल फटेगा। अगर ये सफल हो जाती है तो इसका सेहरा भी आपके सर बनेगा और अगर असफल हो जाती है तो फिर अगर गर्दन कटेगी तो भी वो आपकी कटेगी। भले ही आपने इसमें एक एक आपकी गन आ, कह सकते हैं गोली ना चलाई हो, एक व्यक्ति को आपने जो है मारा ना हो, उसमें डजेंट मैटर, मगर आपके नाम पर अगर ये सब हो रहा था तो नॉमिनल लीडरशिप आपकी थी, इसलिए अब आप, आपका जो है गर्दन दाव पर लग गई है कुल मिला के। इस तरीके की परिस्थिति थी। तो ये हमारे बहादुर शाह जफर हैं, आखिरी मुगल एम्परर, और ये उनकी कहानी है जिसके तहत उनको फाइनली अपनी जो लीडरशिप है उसको एक्सेप्ट करना पड़ा था रिवोल्ट वगैरह के लिए। चले आगे बढ़ते हैं। दूसरी जगहों पर भी लगभग कुछ इसी तरीके की चीजें हुई और लगभग ऐसे ही कुछ आपका जो सीन है आपको दूसरी जगहों पर भी देखने के लिए मिलता है। In Kanpur sepoys and the peoples of town gave Nana Sahib the successor of Peshwa Bajirao II no choice but to join the revolt as their leader. अब कानपुर में भी लगभग लगभग यही कहानी और दूसरी जगहों पर भी लगभग लगभग यही कहानी आपको देखने को मिलती है। आपके जो आखिरी पेशवा हुआ करते थे मराठा अंपायर के, उनका नाम था पेशवा बाजीराव। नाना साहेब जो थे, जो कानपुर में थे, ये इनके सक्सेसर थे, इनके वंशज थे। कानपुर में जब ये रिवोल्ट होता है और कानपुर में जब लिटरली जो है आग लगती है और वहां पर सारे के सारे लोग अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो जाते हैं, तब फिर वही बात आती है कि कानपुर में इस रिवोल्ट को कौन लीड करेगा। लोगों ने बोला कि मराठे और मराठों के वंशज जो हैं यहाँ पे आपके बाजवा जो आपके पेशवा बाजीराव जो हैं उनके वंशज नाना साहेब जो है यहाँ पर हैं, तो वही हमारे सबसे बढ़िया लीडर हो सकते हैं। तो लोगों ने फिर आके अब इनको घेर लिया और इनको बोला कि भाई आप लीडरशिप प्रोवाइड करिए। तो नाना साहेब के पास में कोई और ऑप्शन ही नहीं बचा इस बात के अलावा कि ये लीडरशिप प्रोवाइड करें या फिर ये एक्सेप्ट करें आपकी कानपुर में जो भी रिवोल्ट होने वाली है उसकी लीडरशिप को। ये नाना साहब की फोटोग्राफ भी लगी हुई है, ये आपकी एनसीईआरटी में से ही मैंने फोटोग्राफ उठाई है। तो नाना साहब की ये फोटोग्राफ वगैरह हो गई और इनके पास में कानपुर में अब लीडरशिप देने एक्सेप्ट करने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं बचा क्योंकि लोगों ने इंसिस्ट कर दिया था। आगे बढ़ते हैं। यही कहानी झांसी में होती है कि झांसी में जो लोग थे उन्होंने प्रेशराइज किया रानी को कि भाई आप जो है आगे आइए और आप यहां पर जो झांसी में अपराइजिंग हो रही है इसकी लीडरशिप को ग्रहण करिए और यहां से आप फिर जो है इसकी लीडरशिप को ग्रहण करने के बाद में लीड करिए। तो झांसी की रानी के ऊपर भी लोगों ने दबाव बनाया और जब उन्होंने अल्टीमेटली लीडरशिप एक्सेप्ट करी तो फिर वो आखिर तक जो है एक सही लीडर की तरह लड़ी और मैदानी जंग में लड़ती हुई मारी गई, पर फिर वो पीछे नहीं हटी। ये एक बात है जिससे जिसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर भी उनके जो लोग थे उनका प्रेशर था और उसके उसके कारण उनको इस अपराइजिंग का जो है लीडर झांसी के इलाके में बनना पड़ा। चले आगे बढ़ते हैं। इसी तरीके से आरा की, बिहार में एक जगह पड़ती है आरा, वहां की बात की जाए तो वहां पर एक जमींदार हुआ करते थे, उनकी उम्र भी काफी थी, साठ सत्तर सत्तर साल से ऊपर के थे, काफी वृद्ध भी हो रहे थे। इनको जो है लीडरशिप दी गई, इनका नाम था कुंवर सिंह।
आरा करके जो जगह है बिहार में, वहां पर कुंवर सिंह जो हैं इनके हाथ में लीडरशिप आई आपके Rebels को लीड करने की, और ये इतनी सक्सेसफुल लीडरशिप प्रोवाइड करते हैं सत्तर साल की उम्र में भी। आज तक आरा के जो आरा या फिर बिहार के जो आपकी लोकगीत गाए जाते हैं उनमें कुंवर सिंह का कई बार जिक्र जो है बार बार निकल कर आता है। इनकी ब्रेवरी के ऊपर, इनकी लीडरशिप के ऊपर, इनकी कैपेबिलिटीज के ऊपर आज भी जो है आपको काफी सारे किस्से वगैरह या काफी सारे लोकगीत वगैरह खासतौर पर मगधी और अवधी भाषा जो है उसमें सुनने के लिए मिलते हैं। बिहार वगैरह के जो इलाके हैं वहां के लोकगीतों में आज भी कुंवर सिंह जो है काफी ज्यादा जिंदा है। चलें जी आगे बढ़ते हैं, अवध की बात करते हैं। हमारा जो इस पर्टिकुलर चैप्टर में मेन फोकस रहने वाला है वो अवध ही रहने वाला है, क्योंकि सबसे लंबे वक्त तक रिवोल्ट या गुरिल्ला वॉर जो था वो अवध में ही चला था। तो अवध में अब ये सारी चीजें हो रही थी, तब अवध में क्या हुआ था? अवध में अभी तक लोगों के दिमाग में नवाब वाजिद अली शाह को जिस तरीके से अंग्रेजों ने निकाला था वो सारी की सारी मेमोरीज जो थी और किस तरीके से अवध का पूरा एनेक्सेशन हुआ था, अवध के अंपायर को किस तरीके से, अवध की पूरी किंगडम को किस तरीके से हड़पा था, वो सारी बातें अभी तक लोगों के दिमाग में ताजा थी, लोगों के जहन में थी। तो जब ये होता है कि फाइनली लोग खड़े हो जाते हैं और अंग्रेजों को जो है बाहर निकाला जाता है, Rebels वगैरह आके जब अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हैं और उनको हटा देते हैं सत्ता वगैरह से या फिर अथॉरिटी से या पावर से हटाते हैं, तब जो लखनऊ की पॉपुलेशन थी वो इस पर्टिकुलर फॉल को सेलिब्रेट करते हैं। अंग्रेजों का जो ये रूल खत्म हुआ या फिर अंग्रेजों को जो आपने सब्जुगेट कर दिया, इस पर्टिकुलर चीज को अंग्रेज ये जो आपके लखनऊ के लोकल लोग थे वो इसको सेलिब्रेट करते हैं। और उस वक्त नवाब का जो एक यंग लड़का हुआ करता था उसका नाम था बिरजिस कद्र। कई लोग इसको बिरजिस कादिर भी बोलते हैं, मगर एनसीईआरटी में इसका जो नाम है वो बिरजिस कद्र दिया हुआ है, तो हम लोग इसको बिरजिस कादिर ना बोल के बिरजिस कद्र बोलेंगे। तो बिरजिस कद्र जो है ये नवाब वाजिद अली शाह का यंग लड़का था, इसको जो है लीडर बना दिया गया, ये इसको जो है नया नवाब बना दिया गया और इसके नाम पर फिर रिवोल्ट वगैरह लखनऊ में जो है रेबेलियन कंटिन्यू किया गया। ये आपके बिरजिस कद्र का फोटो है, काफी यंग लड़का था। नवाब वाजिद अली शाह अब तक डिस्पोज होकर लखनऊ चले गए थे, मगर ये ये इनके नाम पर जो है लखनऊ में सारा का सारा रिवोल्ट वगैरह किया गया था। चलें जी आगे बढ़ते हैं। तो ये सारे जो हैं आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं, इनका अपने को ध्यान रखना है। अच्छा जी, एक बात और कि ये सारे इंपॉर्टेंट लीडर्स इलीट्स हैं या फिर नोबल्स हैं, यानी कि अंग्रेजों के पहले भी जो हैं ये लोग सत्ता में थे या, या सत्ता के साथ में इनका लेना देना था। मगर हर जगह अब आपके ये इसी तरीके के नोबल्स वगैरह या फिर जो आपका कोर्ट वगैरह से जुड़े हुए लोग थे वही लीडर बने हों, ऐसा भी नहीं है। हर जगह रेबेलियन की लीडरशिप ऐसे किसी व्यक्ति के हाथ में गई हो जो या तो राजा रहा है या फिर राजा का किसी तरीके से लेना देना उसके साथ में था, या तो किंगडम में एक बड़ी पोस्ट पर था और ऐसे ही लोग लीडरशिप दे रहे हैं ना 1857 में अलग अलग जगह पे। यह भी सच नहीं है, ये पूरी तरीके से सच नहीं, नहीं कहा जा सकता। हर जगह राजा रानी और नवाबों ने जो है आपकी 1857 की रिवोल्ट को लीड नहीं किया है। कई जगहों पर आपकी लोकल लीडरशिप जो है वो भी इमर्ज कर कर आती है और ये लोग भी जो है लोगों को फिर साथ में इकट्ठा करते हैं, संगठित करते हैं और रिवोल्ट में लेकर आते हैं और लीड करते हैं। इनमें से ही कुछ के एग्जांपल्स हम लोग अभी आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक जैसे शाहमल करके हुआ करते थे, ये इन्होंने आपका उत्तर प्रदेश में परगना बारूद करके जगह पड़ती है, वहां पर गांव वालों को, वहां पर विलेजर्स को मोबिलाइज किया अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए और रिवोल्ट को बहुत केपेबल तरीके से लीड किया। ये उनकी फोटोग्राफ है शाहमल की। इसी तरह से गुनू करके एक ट्राइबल हुआ करते थे, झारखंड में आज की तारीख में एक जगह पड़ती है सिंहभूम, छोटा नागपुर के इलाके में इलाका ये जगह आती है। ये वहां पर जो आपके कोल ट्राइबल्स हुआ करते थे, जो कोल आदिवासी थे उस रीजन के, उनको जो है गुनू ने लीड किया और इन्होंने भी जमकर जो है लोहा लिया था। जबरदस्त लड़ाई जो है अंग्रेजों से छापा मारे, कार्रवाई कर करके कर करके इन्होंने इन इलाकों में खूब लड़ाई लड़ी थी। इसी तरीके से कई जगहों पर आपके जो रिलीजियस लोग थे उन्होंने जो है उन्होंने भी जो है रिवोल्ट को ज्वाइन किया था और अंग्रेजों का जो रूल है इसको नेस्तनाबूद कर देना या इसका डिस्ट्रक्शन में अपना पार्टिसिपेशन आपने करना है, इस तरीके की जो चीजें हैं इन्होंने आम जनमानस को प्रीच करी थी। जनरली आप रिलीजन या इस तरीके की बातें प्रीच करोगे, मगर इन्होंने आम जनमानस को ये सारी बातें प्रीच करी थी कि आप जो है अंग्रेजों के खिलाफ लोहा लीजिए, आप अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़िए। तो ये सारी चीजें हो रही थी। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब जैसा कि मैंने कहा कि आपके जो लोकल लीडरशिप थी, जो आपके आ, लोग वगैरह जो थे जो राज परिवारों से नहीं बिलोंग करते थे, उन्होंने भी जो है उठ उठकर लड़ाइयां लड़ी हैं और लोगों को काफी ज्यादा संगठित किया है। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ आपको जो रिवोल्ट की लीडरशिप है वो उन्हीं जगहों से, ये आ, आपके जो नोबल्स वगैरह हैं वहीं से देखने को मिल रही थी। आपको लीडरशिप जो है लगभग समाज के कई तबकों से देखने को मिली, आम जनमानस में से भी जो है लीडर्स निकल कर आए। इस तरीके के दो लीडर्स और उनकी दो रेबेलियंस या दो रिवोल्ट के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। पहला जो शाह मल ने रेबेल कराया था उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे और उसके बाद में मौलवी अहमदुल्ला शाह ने जिस तरीके का रेबल कराया था, दोनों के दोनों राज परिवार से नहीं बिलोंग करते और दोनों के दोनों ने जबरदस्त हीरोइक तरीके से अपनी लीडरशिप रखी है सामने, लोगों को लीड किया है और बाकायदा मोटिवेशन के साथ में आखिरी दम तक जो है लड़ते रहे। दोनों की खासियत यह है लड़ते हुए मारे गए, एक भी नहीं भागा, एक भी हाइडिंग में नहीं गया, एक ने भी सरेंडर नहीं किया। तो ये एक जो चीज है इन दोनों की रेबेलियंस को खास बनाती है और अभी इनकी रेबेलियंस को हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो अब हम लोग ये जो दो पर्टिकुलर आपके लोकल लीडर्स हैं, जो ना किसी राज परिवार से आते हैं, जो ना किसी बहुत अमीर उमराव के बेटे बच्चे थे या फिर किसी बड़े जमींदार के लड़के थे, इस तरीके के दो लोग जो आम जनमानस से उठ के आते हैं, कॉमन लोगों से उठकर आते हैं, वो किस तरीके से रिवोल्ट करते हैं और किस तरीके से लोगों को लीड करते हैं, वो सारी चीजें हम लोग देखेंगे। पहली जो रेबेलियन हम लोगों ने पढ़नी है वो है rebel of shah mal. तो शाहमल जो थे ये उत्तर प्रदेश में एक जगह पड़ती है परगना बारूद, वहां के रहने वाले थे। ये जाट कल्टीवेटर्स का जो क्लैन है उसके पार्ट थे, यानी कि जो आपके जाट कम्युनिटी है और उनमें जो लोग कृषि में लगे हुए थे ये उसका पार्ट हुआ करते थे। चलें जी, अब ये जिस इलाके में थे वो उस रीजन में जो जमीन थी उस पर बढ़िया सिंचाई वगैरह की व्यवस्था थी और काफी ज्यादा वो फर्टाइल जमीन थी। मगर यहां पर जो लोग थे ये लोग अंग्रेजों का जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम है इसको बहुत ज्यादा ऑपरेसिव मानते थे, इसको बहुत ज्यादा वो मानते थे कि इसमें ये ऑपरेसिव है।
और यहाँ पर इसके कारण इनका काफी ज्यादा शोषण वगैरह हो रहा है। ये रेवेन्यू डिमांड इतनी ज्यादा हाई थी कि इंस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि जमीन में अच्छी खासी इरिगेशन हो रहा है, सिंचाई हो रही है और जमीन बहुत ज्यादा फर्टाइल है, उसके बाद भी आपका जो कलेक्शन वगैरह था वो बहुत ज्यादा इनफ्लेक्सिबल था। कलेक्शन वगैरह जो हो रहा था रेवेन्यू का वो कभी बहुत ज्यादा हो जाता था, कभी बहुत कम हो जाता था, कभी आपके किसानों से आप अनशन डिमांड कर लेते थे, कभी डिमांड थोड़ी बहुत जो है कम हो जाती थी। इस तरीके से बहुत ज्यादा हाई और आपका इनफ्लेक्सिबल कलेक्शन आपका चल रहा था। यानी कि ये एक बार आपने पर्टिकुलर डिमांड वगैरह जो दे दी कि इतने इतने पैसे आप लोगों को देने ही देने हैं, अब वो आप कम नहीं कर रहे, एक तो पहली चीज ये। दूसरा ये कि चाहे कितनी भी बुरी परिस्थितियां आ जाएं, आपका अकाल पड़ जाए, चाहे बाढ़ आ जाए, चाहे बारिश आ जाए, चाहे कुछ हो जाए, आपने अल्टीमेटली वो जो पर्टिकुलर चीज है, वो जो पर्टिकुलर आपकी डिमांड है वो आपने देनी ही देनी है, उसमें किसी भी तरीके की आप दया ममता नहीं दिखा रहे, लोगों की परिस्थितियों को देखकर आप किसी भी तरीके से जो है उन पे तरस नहीं खा रहे। इस तरीके की चीजें यहां पर आपको देखने को मिल रही थी। नतीजा यह हो रहा था कि जो कल्टीवेटर्स हैं वो अपनी जमीन खोते चले जा रहे थे। जिस जो जो नहीं पैसा पे कर पा रहा था उनकी जमीनें कुर्क होती थी, या तो वो किसी से कर्जा लेकर पे करें और वो कर्जा ना पे कर पाए तो वो कर्जेदार जो है, जो आपका साहूकार वगैरह है, मनी लेंडर है, वो आके आपकी जमीनों को कुर्क कर लेता है। और अगर आप अंग्रेजों को ही आप रेवेन्यू अगर नहीं पे कर पाओ तो अगर आपके जो अंग्रेज हैं वही जो है जमीनें वगैरह जो है हड़प रहे थे। तो अल्टीमेटली आपके जो लोग थे ये जमीन जो है आउटसाइडर्स को, ट्रेडर्स को, मनी लैंडर्स को, ब्रिटिशर्स को, सबको ही अपनी अपनी जमीनें जो है लूज करते चले जा रहे थे। तो यहां पर माहौल तो पूरा का पूरा बन रहा था, लोगों के मन में गुस्सा भी था, लोगों के मन में तकलीफ भी थी, इरिटेशन भी था, सारी तरीके की चीजें इन लोगों के दिमागों में आपको देखने को मिल रही है। माहौल यहाँ पे पूरा बन रहा था। तो इसी वक्त में आपके जो शाहमल थे, इन्होंने इस पूरे इलाके में लगभग 84 विलेजेस का पूरा एक क्लस्टर बनता है, उसको कहा जाता है चौरासी देश। इन चौरासी देशों के जो हेडमैन थे, जो गांव के प्रमुख और प्रधान वगैरह थे उनको, और यहाँ के जो कल्टीवेटर्स या, या फिर जो आपके किसान वगैरह थे उन सबको संगठित किया, उन सबको मोबिलाइज किया। एंड इन सब, और ये एक से दूसरे विलेज जो है रात के वक्त में मूव करते थे और लोगों को अर्ज करते थे, लोगों को मोटिवेट करते थे कि भाई आप लोगों ने जो है रिवोल्ट करना है अंग्रेजों के खिलाफ और अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो जाना है। वजह यह है कि आप लोगों के साथ में ये सारी चीजें हो रही हैं, लैंड रेवेन्यू का सिस्टम है और ये सारी चीजें चल रही हैं, इसके कारण आप जमीन इसके कारण आप जमीन वगैरह खोते चले जा रहे हो, ये सारे नाटक चल रहे हैं। अगर इन सबसे आपको निजात चाहिए तो फिर आपको अंग्रेजों से लड़ना पड़ेगा। और इस बात को आधार बनाते हुए चौरासी देश या 84 विलेजेस का पूरा एक इलाका पड़ता है, वहां के लोगों को ये रात में जाके अर्ज करते थे रेवेलियन वगैरह करने के लिए और रिवोल्ट करने के लिए। इसी तरीके से या, आ, जो है इन्होंने लोगों को अपने साथ में संगठित किया, लोगों को मोबिलाइज किया और लोग इनके साथ में आके खड़े हुए। इन्होंने बाकायदा केपेबल लीडरशिप जो है वो प्रोवाइड करी और इस लीडरशिप की मदद से फिर जो है आप अंग्रेजों के खिलाफ काफी लंबे वक्त तक जो है शाहमल ने यहां पर लोहा लिया था। अब यहां पर भी वही हुआ जो दूसरी जगहों पर हो रहा था। जब एक बार आपका रिवोल्ट शुरू हुआ तो फिर ये जनरल रेबेलियन बन गया। हर उस चीज के खिलाफ या हर उस प्रथा के खिलाफ, हर उस प्रतीक चिन्ह के खिलाफ जिसको लोगों ने ऑपरेशन और इनजस्टिस का सिंबल माना था। यानी कि अब अगर रिवोल्ट होगा तो सिर्फ अंग्रेजों के खिलाफ नहीं होगा कि अंग्रेज हमारे दुश्मन है और वो सारी चीजें कर रहे हैं। हर वो चीज, हर वो व्यक्ति, हर वो प्रथा, हर वो प्रैक्टिस जिसको लोग ये मानते हैं कि उसके बेसिस पर उनका शोषण हो रहा है, जिसके बेसिस पर उनके साथ में अन्याय हो रहा है, हर उस चीज को टारगेट किया गया, हर उस चीज को जो है ऑपरेशन का निशाना बनाया गया। तो नतीजा यह निकला कि अंग्रेजों के खिलाफ तो जो किया तो किया, मगर इसके अलावा जो आपके कल्टीवेटर्स थे उन्होंने मनी लेंडर्स और जो आपके ट्रेडर्स थे उनके घरों पे भी खूब हमले किए, वहां पे भी खूब लूटमार मचाई और खूब प्लंडरिंग वगैरह करी। इनफैक्ट जो आपके ऐसे लोग थे जिनको उनकी जमीनों से निकाल दिया गया था, जो आपके लेंडर्स और मनी लेंडर्स और ट्रेडर्स ने जो उनको अपनी जमीनों से जो है बाहर कर दिया था, इन लोगों को इन लोगों को भी ये जो डिस्प्लेस्ड आपके प्रोपराइटर्स वगैरह थे, इन लोगों ने फिर से जो है अपनी जमीनों के ऊपर फोर्सफुली कब्जे ले लिए, जो जमीनें इन लोगों से छीन ली गई थी, जिन जमीनों के ऊपर से इनका अधिकार हटा दिया गया था। तो इस तरीके के भी जो है वाक्य वगैरह आपको देखने के लिए मिलते हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। अब शाहमल के लोगों ने भी वही चीज करी जो इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने देखी थी, जो पैटर्न हमने देखा था कि अलग अलग जगह पे रेबेलियन हुआ, तो आपको कुछ चीजें जो है हर जगह कॉमन या फिर सेम देखने के लिए मिल रही थी। शाहमल के जो लोग थे और शाहमल के लीडरशिप में जो रिवोल्ट हुआ उसमें भी आपको वही सारी चीजें यहां पर देखने के लिए मिलती हैं परगना बारूद में। यहां पर भी शाहमल के लोगों ने गवर्नमेंट बिल्डिंग्स के ऊपर हमला किया, साथ ही साथ इन्होंने कुछ चीजें और करी, इन्होंने ब्रिजेस को डिस्ट्रॉय कर दिया जो नदियों के ऊपर बने हुए थे, इन्होंने जो आपकी मेटल रोड्स थी यानी कि जो पक्की सड़कें थी उनको खोद डाला। ये सब करने के दो रीजंस या दो वजूहात दिए गए। पहला तो ये कि ये सरकारी फोर्सेस को अपने इलाकों में आने से रोकना चाहते थे। ब्रिजेस को अगर आप उड़ा दोगे तो सरकारी फोर्सेस को आने में थोड़ा टाइम लगेगा। इसी तरह से अगर आप जो आपकी रोड्स वगैरह हैं उनको अगर आप डगअप कर दोगे तो फिर तो भी जो है आपकी फोर्सेस वगैरह को आने में थोड़ा टाइम लगेगा। दूसरा ये कि ये जो सारे के सारे सिंबल्स ये थे आपके, ये जो आपके रोड्स वगैरह थी या फिर आपके ब्रिजेस वगैरह थे, सरकारी बिल्डिंग्स थी, ये सारी चीजें जो हैं ये सिंबल थे ब्रिटिश रूल के। और ये पूरी की पूरी लड़ाई क्योंकि ब्रिटिश रूल के खिलाफ चल रही है और माहौल ऐसा बन गया था कि हर वो चीज जो अंग्रेजों से जरा सी भी रिमोटली भी अगर रिलेटेड है तो उसको मिटा दो, नेस्तनाबूद कर दो। तो इस चक्कर में इनका काफी ज्यादा नुकसान, इन लोगों ने इस तरीके की जो चीजें हैं उनको खत्म कर दिया। इसके अलावा दिल्ली में जो सिपाही वगैरह बैठे हुए थे जिन्होंने रिवोल्ट वगैरह किया था, तो ये लोग जो है दिल्ली से पास, ये इलाका काफी पास पड़ता है, वेस्टर्न यूपी में इलाका आता है, तो इन लोगों ने ये किया कि यहां से सप्लाईज वगैरह जो है सिपाहियों को भेजी जिन्होंने दिल्ली में म्यूटिनी कर दी थी या जो दिल्ली में जो है अंग्रेजों के खिलाफ आके आपके खड़े हो गए थे। साथ ही साथ ब्रिटिश हेडक्वार्टर और मेरठ के बीच में जो भी आपके ऑफिशियल कम्युनिकेशन वगैरह चल रहे थे, टेलीग्राफ की मदद से या पोस्टल सर्विसेज वगैरह की मदद से, इन्होंने उसको भी रोक दिया और उसको भी जो है आगे नहीं बढ़ने दिया। तो ना तो ये तो, तो ना सिर्फ ये लोग अपने इलाके में रिवोल्ट कर रहे थे, मगर साथ ही साथ ये जो दूसरे इलाकों में रिवोल्ट वगैरह हो रही है वहां के म्यूटिनी करने वालों को भी, वहां की रिवोल्ट करने वालों को भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये लोग सब अपनी हेल्प दे रहे थे, सप्लाईज वगैरह भेज रहे थे, खाने पीने का सामान, रसद और बाकी सारी चीजें, गवर्नमेंट ऑफिस से जो चीजें लूटी गई हैं उनमें से अगर कुछ काम का है तो वो भी भेज रहे हैं, ऑफिशियल कम्युनिकेशन रोक रहे हैं। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हर तरीके से परगना बारूद में जब शाह मल ने एकदम आपका रिवोल्ट को लीड किया है तो ना सिर्फ अपने इलाकों में इन्होंने अंग्रेजों की चूल्हे हिला दी, मगर साथ ही साथ इन्होंने दूसरे इलाकों में भी जो आपके लोग थे उनकी भी काफी ज्यादा मदद करी है अंग्रेजों के खिलाफ जो लोग खड़े होकर लड़ाई लड़ रहे थे। चले आगे बढ़ते हैं। लोकली जो है शाहमल को बकायदा राजा के तौर पर एक्नॉलेज कर लिया गया, और यहां पर राजा से मतलब बड़ा जमींदार या फिर बड़ा व्यक्ति है, इन्फ्लुएंशियल इंसान है, किंग के सेंस में आप इसको मत लीजिएगा। तो लोकली जो है इसको राजा के तौर पर एक्नॉलेज कर लिया गया। अब वहां पर एक इन्हीं के इलाके में एक एक इंग्लिश ऑफिसर था, उसका बंगलो जो है शाहमल ने टेक ओवर कर लिया और उसको उन्होंने कन्वर्ट कर दिया हॉल ऑफ जस्टिस में। यहां से शाहमल यह किया करते थे कि जो भी आपके डिस्प्यूट्स वगैरह थे और जो भी आपके जजमेंट डिस्प्यूट्स वगैरह हो रहे हैं उनको सॉल्व कर रहे हैं लोगों के बीच में, यहां से जजमेंट्स वगैरह पास कर रहे हैं और इस तरीके से यहां से एक तरीके से वो अपनी लोकल गवर्नमेंट वगैरह या लोकल कचहरी चला रहे थे। शाहमल के साथ में एक इंपॉर्टेंट बात यह थी कि इन्होंने बहुत इफेक्टिव एक अमेजिंग अमेजिंगली इफेक्टिव इंटेलिजेंस नेटवर्क की स्थापना कर दी थी, जिसकी मदद से इनको सारी सूचनाएं वेल ऑन टाइम मिल जाती थी और उसके कारण ये काफी लंबे वक्त तक जो है अपने अटैक्स वगैरह को कोऑर्डिनेट कर पाए, काफी लंबे वक्त तक जो है अपने अटैक्स वगैरह को ये इफेक्टिवली जो है चला पाए और रेबेलियन एक लंबे वक्त तक ये अपने टाइम पीरियड में वहां पर खींच ले गए। इनके टाइम पीरियड में मतलब स्थितियां ऐसी बन गई थी, हॉल ऑफ जस्टिस से आपका ये जजमेंट्स वगैरह दे रहे हैं, बाकी जगह आपका एक अच्छा नेटवर्क बना लिया है आपने इंटेलिजेंस का, उसके साथ में अंग्रेजों से तगड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। इसको बोला जाता है पिच्ड बैटल, जिसमें दोनों लोग जो है बराबरी से टक्कर के हों। तो इतनी बड़ी फोर्स के खिलाफ आप एक गांव का एक सामान्य सीधा साधा कल्टीवेटर अगर इस तरीके की पिच्ड बैटल लड़ रहा है और सारी चीजें हैं, लोगों की मदद भी कर रहा है, जो दूसरी जगहों के सिपाही वगैरह उनको रसद और सब, सब, सप्लाई भेज रहा है, अंग्रेजों के कम्युनिकेशन को काट रहा है, तो इन सब चीजों के कारण लोग जो हैं इस टाइम पीरियड में जब तक शाहमल ने हॉल ऑफ जस्टिस चलाया और बाकी सारी चीजें करी, लोग भी जो थे इस इलाके के मानने लगे कि फिरंगी राज जो है अब खत्म होने की कगार पर आ गया है और इनका जो लोगों का राज है वो यहां पर लौट वहां यहां पर आ गया। बाद में फिर वही हुआ जो होना था, जुलाई 1857 में जो एक बैटल में शाहमल लड़ते हुए मारे गए और यही जो है एक डिसाइसिव क्वालिटी है लीडर की कि वो भागा नहीं, वो मैदान जंग में लड़ता हुआ मारा गया मगर उसने पीठ नहीं दिखाई, वो भागा नहीं, मैदान छोड़ के अपने लोगों को उसने अबेंडन नहीं किया, खड़ा रहा, जो उसका फेट होना था उसने उस फेट को जो एक्सेप्ट किया बट भागा नहीं। This is one of the most important quality कि अगर आपका लीडर लड़ते हुए मारा जाना पसंद करता है मगर पीठ दिखाकर भागना पसंद नहीं करता, that simply means he was worth fighting, he was the leader worth his name. चलें जी आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट आया वो था रेवेल ऑफ मोहम्मद मौलवी अहमदुल्ला शाह। अब हम लोग इनके बारे में बातचीत करेंगे। तो मौलवी अहमदुल्ला शाह जो थे, ये बहुत से जो मौलवीज वगैरह रहे हैं, बहुत से जो आपके रिलीजियस प्रीचर्स रहे हैं, उनमें से एक थे जिन्होंने 1857 की रिवोल्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया। तो Maulvi Ahmadullah Shah was one of the many Maulvis who played an important part in the revolt of 1857। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ अकेले यही एक मौलवी शामिल थे या फिर एक यही जो थे रिलीजियस लीडर के तौर पर शामिल थे, और भी बहुत सारे रिलीजियस लीडर थे, मगर बाकी मौलवियों के कंपैरिजन में इनका जो रोल है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्यों माना जाता है वो सब्सिक्वेंट स्लाइड्स में हमको समझ में आएगा।
तो इनका जो शिक्षा दीक्षा हुई थी वो हैदराबाद के इलाके में हुई थी, दक्कन का जो पोर्शन है वहां पर। जब ये काफी छोटी उम्र में थे तभी ये मौलवी वगैरह बन गए थे या फिर काफी छोटी उम्र में ये प्रीचर वगैरह बनकर तैयार हो गए थे। 1856 में अब लोगों का जो आपका रिकॉर्ड है उसके बेसिस पे पता चलता है कि ये एक से दूसरे गांव में मूव कर रहे थे और ये अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद या फिर रिलीजियस वॉर जो है उसको प्रीच कर रहे थे लोगों में और लोगों को बोल रहे थे कि आप रेबल कर दीजिए। अभी तक 57 का रिवोल्ट हुआ नहीं है। देखिए यहां से फिर एक ये सबूत अपने को देखने को मिलता है कि ये प्लान था पूरा का पूरा, और ये ऐसा नहीं था कि पेट्रोल में चिंगारी लगी और एकदम से आग धधक गई, बाकायदा प्लान कर कर जो है पूरा का पूरा रिवोल्ट करवाया गया था। तो इसका एक और सबूत अपने को यहां से देखने को मिलता है। 1856 में मौलवी अहमदुल्ला शाह जो है ये एक से दूसरे गांव मूव कर रहे हैं, लोगों को जिहाद की जो है शिक्षा दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि भाई आप अंग्रेजों के खिलाफ उठ खड़े होइए और रिबेल कर दीजिए। ये एक पैलन क्वीन में मूव करते थे। पैलन क्वीन का मतलब होता है पालकी, ठीक है जी। ये पालकी में मूव करते थे जिसको लोग वगैरह जो है उठाकर लेकर चलते थे, और इनके साथ में इनके आगे ड्रम बीटर चलते थे, या, या इनके आगे की तरफ में भी और इनके पीछे की तरफ में भी। मतलब ये कि आपके जो ये मौलवी अहमदुल्ला शाह हैं ये एक पालकी में बैठे हुए हैं, इनके आगे भी लोग ड्रम जो आपका ड्रम पीटने वाले लोग हैं वो हैं, इनके पीछे भी जो मुनादी पीटने वाले या ड्रम पीटने वाले लोग हैं वो हैं, और ये बाकायदा आपका अनाउंसमेंट करते हुए जा रहे हैं कि मौलवी अहमदुल्ला शाह आ रहे हैं तो यहाँ यहाँ पे आप लोग इकट्ठे हो जाओ, ये सारी चीजें। इस तरीके से एक पालकी में मूव करते थे। किसी एक जगह पे मीटिंग हुई, सारे लोगों को आपने बैठाया और उनको फिर आपने प्रीच करना शुरू किया, आपने बताना शुरू किया कि आपने क्या करना चाहिए अंग्रेजों के खिलाफ और क्या नहीं करना चाहिए, इस तरीके से। चलें आगे बढ़ते हैं। तो ये जो वजह थी कि ये पालकी में मूव कर रहे हैं और इनके आगे पीछे आपके ड्रम बीटर्स वगैरह हैं, इसी कारण कई बार इनको पॉपुलरली डंका शाह के नाम से भी जाना जाता था, यानी कि मौलवी विद द ड्रम, कि जब ये मौलवी आएगा तब इस मौलवी के साथ में डंका बजा बजा के जो है इनके आने की घोषणा की जाएगी। तो ये डंका शाह के नाम से भी फेमस थे। ये एक सवाल बनता भी है कि कौन से मौलवी को डंका शाह के नाम से जाना जाता था, या फिर मौलवी अहमदुल्ला शाह को दूसरा का जो पॉपुलर नाम था रिवोल्ट वगैरह के इलाकों में वो क्या था, तो डंका शाह भी जो है इस नाम से इनको जाना जाता था। अब ब्रिटिश ऑफिशियल्स को तब डर लगने लगा या उन्होंने तब पैनिक किया जब हजारों लोग जो हैं वो मौलवी अहमदुल्ला शाह को फॉलो करने लगे और काफी सारे जो मुस्लिम्स थे वो इनको एक इंस्पायर्ड प्रॉफिट के तौर पर देखने लगे। जब ये व्यक्ति 1856 में लखनऊ जाता है, फिर वही बात आ जाती है, अभी तक रिवोल्ट शुरू नहीं हुई है। 1856 में व्यक्ति लखनऊ आता है, तब इनको अंग्रेज जो है, पुलिस जो है, ये यहां पर प्रीच करने से रोक देती है और 1857 में इनको जेल में डाल दिया गया था। 57 में जब इनको जेल में डाला था तब तक रिवोल्ट हुआ नहीं था। उसके बाद में जब इनको रिलीज किया गया तब तक रिवोल्ट हो हुआ गया था और आपके जो Rebels थे उन्होंने इनको रिलीज किया। और बाद में जो आपकी म्यूटिनी करने वाले लोग थे उन्होंने ट्वेंटी सेकंड नेटिव इन्फेंट्री के लीडर के तौर पर, अब देखिए इनकी मिलिट्री कैपेबिलिटीज भी रही होंगी, नहीं तो ये फौज के सिपाही ऐसे ही किसी सिविलियन को अपना लीडर नहीं बना लेते। जो जब इनको Rebels ने आजाद कराया तो ट्वेंटी सेकंड नेटिव इन्फेंट्री ने अपने लीडर के तौर पर जो है इनको एक्सेप्ट कर लिया। अब आगे क्या होता है, फौज की एक यूनिट अगर आपको लीडर बना रही है, इसका मतलब आप में कैपेबिलिटीज या मिलिट्री कैपेबिलिटीज रही होंगी। आगे एक फेमस बैटल होती है जिसका नाम है बैटल ऑफ चिन्हाट। इस बैटल को Rebels ने लड़ा था और बकायदा लड़कर इसमें अंग्रेजों को जो है डिफीट किया था। इसमें आपके जो ब्रिटिश कमांडर हुआ करते थे हेनरी लॉरेंस, उनको डिफीट किया गया था। तो आपके जो डंका शाह थे या जो मौलवी अहमदुल्ला थे, इन्होंने ये फेमस बैटल जो हुई है चिन्हाट की, इसमें लड़ाई लड़ी थी और Rebels ने इसमें अंग्रेजों को डिफीट किया था। इनको इनके करेज और पावर के लिए जाना जाता था और कई लोग इनफैक्ट अब ये तक बिलीव करने लगे थे कि इनविंसिबल है, इनको हराया नहीं जा सकता, इनके पास में मैजिकल पावर्स हैं और अंग्रेज इनको मार नहीं सकते। कुछ इंसिडेंट्स हुए थे जिसमें ये बच के निकल आए थे, जिसमें थोड़ा सा लाइक बचना मुश्किल था, तो उसके कारण लोगों के मन में फिर ये बात बैठने लगी और ये काफी ज्यादा जो है इस पर्टिकुलर चीज को उड़ाया भी गया था ताकि लोगों के मन में इनके लिए पर्टिकुलर ये बात बैठे और लोग इनकी जो फॉलोइंग है वो बढ़े, लोग इनके पीछे आए और इनकी बातों को माने। अल्टीमेटली ये जो बिलीफ था कि इनको हराया नहीं जा सकता, मिटाया नहीं जा सकता, ये बिलीफ ही एक बहुत बड़ा रीजन है जिसके कारण इनकी अथॉरिटी जो है वो इतनी ज्यादा बढ़ती गई और लोगों ने इनको जो है इनकी अथॉरिटी को माना। बाद में फिर खैर रिवोल्ट होता चला गया, रिबेल में फिर किसी एक जंग में लड़ते हुए ये भी मारे गए, ये भी फिर वही बात आ जाती है कि पीठ दिखा पीठ दिखा के नहीं भागे, लड़ते हुए मारे गए, सीने पे गोली खाई। ये जिन लोगों को लीड कर रहे थे उनको आपने ये नहीं किया कि आपने बोला और रिट्रीट करो, फॉल बैक करो, जंग में लड़ते हुए मारे गए। एंड जो गुरिल्ला वॉरफेयर और सारा जब हो रहा था उसमें इनकी मृत्यु होती है। तो ये सारी चीजें हैं। ये दो Rebels पढ़ाने का सेंस ये बनता है, बाकी सबके जो है बारे में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लोगों को पता ही है। झांसी की रानी के बारे में हम लोग सब सुनते आ रहे हैं, बाकी जो आपके नाना साहेब के बारे में भी जनरली थोड़ा बहुत सबको पता ही रहता है, बहादुर शाह जफर का नाम सबने सुना हुआ है। मगर इस तरीके के भी आपके वीर लोग जो हैं इस देश में हुए हैं जिन्होंने रेबेलियंस को फ्रंट से लीड किया, आगे से जो है लड़ते हुए मारे गए, पीछे नहीं हटे, भागे नहीं। तो ये बताने का एक, ये दोनों को शामिल करने का की वजह यही है, ये बात समझाने के लिए कि लीडरशिप राजे रजवाड़ों की गुलाम नहीं है, या फिर ये जरूरी नहीं है कि आप एक अच्छी फैमिली से आते हो, अच्छी फैमिली से मेरा मतलब बहुत रिच फैमिली से आते हो, वेल टू do हो, तभी आपके अंदर लीडरशिप होगी। लीडरशिप किसी में भी हो सकती है, निर्णायक आपका जो क्षमता होती है, लीड करने की जो क्षमता होती है वो किसी में भी हो सकती है। बस आपको उन क्वालिटीज को अपने अंदर हॉर्न करने की जरूरत है, आपको उन क्वालिटीज को अपने अंदर लाने की जरूरत है। चलें जी आगे बढ़ते हैं। So with this we come to the end of the session. इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोगों ने Rebels के जो भी आपके लीडर्स वगैरह रहे थे उनके बारे में बातचीत करी है। स्पेसिफिकली दो पर्टिकुलर लीडर जो उतने ज़्यादा फेमस नहीं हैं, उन्होंने किस तरीके से अपने रेबेलियंस को लीड किया और किस तरीके से वो अपनी रिवोल्ट्स को आगे लेकर गए, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करी है। बाकी जो लीडर्स थे उन्होंने उनके बारे में हम लोगों ने जो भी एनसीईआरटी में दिया गया था वो सारी चीज़ों को डिस्कस कर कर डिटेल में खत्म किया है। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर रहेगा उसमें हम लोग र्यूमर्स और प्रोफेसीज के बारे में बातचीत करेंगे। वो सारे क्या र्यूमर्स थे, वो क्या अफवाहें थी जो 1857 के रिवोल्ट और के थोड़ा पहले उसके टाइम पीरियड में और उसके बाद में उठी थी या उड़ी थी और उनका क्या असर जो है इस पूरे के पूरे रेबेलियन या फिर पूरे के पूरे रिवोल्ट पर रहा, इसको हम लोग समझेंगे। हम लोग उस वक्त के लोगों का माइंडसेट समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये क्यों र्यूमर्स में और प्रोफेसीज में इतना बिलीव किया करते थे और क्या रीज़न था कि कुछ पर्टिकुलर र्यूमर्स या प्रोफेसीज ने लोगों को इतना ज़्यादा जो है मोबिलाइज किया था अंग्रेज़ों के खिलाफ। जो चीज़ सौ सालों में नहीं हो पाई जब अंग्रेज़ों ने अपना अंपायर बनाना शुरू किया था, जो चीज़ तब से लेके सौ सालों के अंदर नहीं हो पाई, एकदम से वो आग ऐसे कैसे धधकी कि सबके सब लोग एक पर्टिकुलर क्षेत्र में इस तरह से उठ के खड़े हो गए और ये चीज़ पहले आपको देखने को नहीं मिल रही है। क्या इसमें र्यूमर्स और प्रोफेसीज का भी एक बहुत बड़ा रोल रहा है? तो क्या रोल था, किस तरीके से इन चीज़ों ने उनको मोबिलाइज किया, इन सारी चीज़ों के बारे में भी हम लोग आने वाले सब्सिक्वेंट लेक्चर में बातचीत करेंगे। बट आज के लिए ये जो leaders of the rebels topic है या फिर आपका जो लीडर्स एंड Rebels हैं या लीडर्स एंड फॉलोअर जो टॉपिक था एनसीईआरटी का, वो पूरा इसमें इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोगों ने डिस्कस कर कर खत्म किया। वाइंड अप करने के पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाएं, यहाँ क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक सारा एजुकेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। इनमें से आप जिस भी क्लास में पढ़ना चाहते हैं, एनटीएससी के लिए पढ़ना चाहते हैं, ओलंपियाड के लिए पढ़ना चाहते हैं, क्लास वन से लेके ट्वेल्थ में जो भी क्लास का आप पढ़ना चाहते हैं उस पर क्लिक करिए। जैसे यहाँ पर अगर आपने क्लास ट्वेल्थ पे क्लिक किया तो क्लास ट्वेल्थ की जितने भी आपके कोर्सेज हैं सारे खुलकर आ जाएंगे। अब इनमें से जो भी कोर्स आप पढ़ना चाहते हैं फिर आप उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप उस कोर्स पे क्लिक करेंगे तो उस कोर्स के अंदर जो भी मटेरियल है, जितने भी वीडियोज हैं, जो भी कंटेंट है, सब निकल कर आ जाएगा। और इसमें से फिर आपने जो भी सब्जेक्ट जो आपने पढ़ना है, जो भी चैप्टर आपने पढ़ना है, जो भी टॉपिक आपने पढ़ना है, आप उस पर क्लिक कर कर उसको शुरू कर सकते हैं। सब कुछ एकदम ऑर्डर तरीके से अरेंज्ड है। जिस तरह से यूट्यूब पे आपको प्रॉब्लम होती है कई बार प्लेलिस्ट ढूंढने में, कई बच्चे कहते भी हैं कि आप प्लेलिस्ट बना दीजिए या फिर ये वीडियोज़ मिल नहीं रहे हैं इस तरीके से, वो प्रॉब्लम आपको यहाँ पर नहीं आएगी। सब कुछ एकदम ऑर्डर तरीके से अरेंज है, तो सारा का सारा जो कंटेंट है अच्छे से आपको जमा हुआ मिल जाएगा। तो जो भी पढ़ना चाहते हैं पढ़ें और उसके साथ में अपना जो भी नॉलेज आप गेन करना चाहते हैं करें, जो भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं करते चले जाइए। और ज्ञान एक बहुत बड़ा हथियार है, ज्ञान सबसे ताकतवर हथियार है। जितना नॉलेज आपके पास होगा उतने ज़्यादा अवेकन्ड होंगे, उतने ज़्यादा बेटर इंसान होंगे, उतने ज़्यादा बेटर नागरिक होंगे। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भी अपना बौद्धिक विकास करते चले जाएं, अपना मेंटल प्रोग्रेस करते चले जाएं और जीवन के रास्ते पर आगे बढ़ते चले जाएं। इसी नोट पर I would be calling it the day and concluding the lecture. ईश्वर आप सबको खुश रखे, स्वस्थ रखे, सुखी रखे। थैंक यू, जय हिंद।